आप एक बार बनाओगे तो बार बार बना के देखेंगे तो हम स्टाट करते हैं हमारे रेसिपी इसमें हम डालेंगे ओल का स्मेलने आने शहिए कौन सा भी आप ओल यूज कर सकते हैं तो मैंने यहां डालाए तो अब हम डालेंगे कर्ड देही तो यहां हम डालते हैं अब हम पीजी हुई चीनी डालेंग शुगर जेसे हैं हम तो हम इसे आप मिक्स करेंगे आप कोल सभी यूज कर सकते हैं और ऐसा कुछ भी हो आप ख्रवास आप यूज कर सकते हैं ैसे देखिया हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने ओल को कर्ड को और शुगर को मिक्स कर लिया है पीसी हुए शुगर को अब हम इसके उपर चन्नी रखेंगे सो हमने यह चन्नी डाल दी है अब हम यहां मैदा डालेंगे इसमें हम मैदा डालेंगे और सो हम इससे इसमें आप वो सोडा डालेंगे बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर यह मैंने बेकिंग पाउडर डाली है इसमें बेकिंग सोडा डालने वाले हुए इसमें बेकिंग सोडा डालने वाली हुए यह जो मिस कर लेना है और इसे अच्छे से मिस करके डालने होती है मिक्स कर रहे हैं मिक्स कर लाइ problems मिक्स कर लाङए किसे भी चीज़ से मिक्स कर सकते चुम्चे से या इस आपके पास यह हो तो इससे भी यहां मुझे लगता है और लगीगा दूद्ध तो हम ने रखा यहां तो हम डालते हैं सो के यहां हो रहा है इच्छे लग रहे हैं यह हम बना रहे हैं यह बेस उसका सो मैंने मलाई पहले बना रखे रखे हैं सो हम डारेक्ली पूट करने जाने वाले हैं सो इस बाटर इस रेडी हमार बाटर जो है वो रेडी हो गया है यह हमें और दूद डाल रहे हूँ करते हैं आज आ चाहिए फारे आज परेगा तो शाये आज़ा है आज़ा प्रक्राइश देरें देडार्इश आज़ा आज़ांगे बहुत इसी रेसिपी है अब तुरंट सीख जाएंगे अग्याइक मेने पतिला ली आज़ा आज़ाएंगे आज आज़ाएं आज़ा ने तो हम इससे गानिशिंग ऑईल से करेंगे बटर हो तो बटर भी लगा सकते हैं यह ने यह हमें नितेल लगा दिया है अब हम इसमें डालेंगे हमारा पीकर जोड़ेरी हो गया है आप यहां देख सकते हमने बिटर रखा है यह पूरे से अच्छतर सी रहने का तो अब हम इसे कडाई में रखेंगे आज हमके कडाई में बनाने जा रहे वाले हैं तो हमने कडाई गरम करने के लिए रखी है तो अब हम इसमें पानी डालेंगे यहां में वाटर डाल दिया है और गयास हमें स्लो मेडियम पर करनी है अब हम इसमें स्टैंड रखेंगे आपके पास जैसा स्टैंड हो आप रख सकते हैं अगर नहीं हो तो आप डीश भी रख सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं तो अब हम हमारा सब्सक्राइब बनाने वाले आज बेसिक केक बलाई केक सो जिस तेसी स्टैंड रखते हैं और इसे हम ठख देख सकते हैं अमने केक रख दिया है वो भी स्लो मेडियम पर हाइव में नहीं रखना है और अब हम वेट करेंगे 30-35 मिनिट्स तक यहां पहले से मलाई बना के रखी है आप जब मलाई बनाओगे तो रूम टेंप्रेचर में होनी चाहिए तो केक रेडी होने के बाद हम उस पर डालेंगे हमारा केक फूल चुका है और हमने ग्यास भी बंद कर दिया है अब हम इसे थंडा होने तक रखेंगे रूम टेंप्रेचर पे आने तक सो अप्ड़राशन आफ केक लादेगे नचर प्रेचर अभरा गरात बंद केकत कमरे तक बंद केता है तक बंद केक अगैश है अएब अगैश नँगई से एगए सब्सक्ता है ताइट नट से निदू तो केक फ्रीज करने के लिए रखा था और वह अच्छी तरह से फ्रीज हो गया है तो केक फ्रीज करके रेडी है आप देख सकते हैं केक बहुत अच्छा लग रहा है टेस्टी लग रहा है मैंने पीस निकले है बहुत अच्छा टेस्टी लग रहा है आप ट्राइ कीजिए जरूर इफ यू लाइक दिस वीडियो लाइक और सब्सक्राइब आवर चैनल थैंक यू